दोस्तो मैं कांस्टेवल जी सिंग सेंटर रजर प्रिस पोर्स का जवान हूँ मैं आप लोगों के जरिये हमारे देश के प्रतान मंतरी स्रीमान निये नरंद मोदी जी तक एक संदेश पहुचाना चाहता हूँ जिसमें मुझे पूरा भरोसा है कि आप लोग मेरा सयोग करेंगे तो मेरा कहना यह है कि हम लोग CRP वाले इस देश के अंदर ऐसी कौन थी डूटी है जो नहीं करते लोग सभा चुनाब, राज्य सभा चुनाब यहां तक की छोटे मोटे ग्राम पंचाद के चुनाबों में हम डूटी करते हैं इसके इलाबा BIP सुकर्टी, BBIP सुकर्टी, संसत भवन, एरपोर्ट, मंदिर, मस्जित, कुर्दवारे कोई भी ऐसी जगए नहीं जहां पर सेंटर रेजर कुलिफ़ोर के जवान अपना योगदान ना देते हूं इतना सब कुछ करने के बावजूद भी, भारतिय आर्मी और CRP और बाकी भी अर्सेनिक वालों के बीच में फैसलेटियों में इतना अंतर है, इतना अंतर है कि आप लोग सुनोगे तो हैरान रहे जाओए सबसे पड़ी बात माननी है, मोदी जी से मैं कहना चाहूँगा कि हमारे देश के अंदर ना जाने कितने ही सरकारी, स्कूल और कॉलेज हैं जिनके अंदर बैटे टीचरों को आप पचास-पचास-चाट हैर रुपय महिने की पे दे रहे हो और उसमें साल में ना याने किन्दरे दिन हरते वहार वो लोग घर में रहते हैं, घर में मनाते हैं और हम लोग कोई छेती गर्थ, जारकन के जंगलों में, कोई जम्मू कस्मी के पादियों में पढ़ा रहता है ना इसको कोई बैल फेर मिलता है, ना ही समय से चुटियां मिलती हैं हमारे इस दुख को समझने वाला कोई नहीं है दोस्तों क्या हम लोग इसके हगदार नहीं है, इतनी डूटियां करने के पावजूद भी तो दोस्तों आर्मी को पैंसन भी है, हम लोग की पैंसन थी वह भी बंद हो गई 20 साल बाद हम लोग की छोड़कर जाएंगे, तो क्या करेंगे, एक सर्विसमेन का कोटा भी हमको नहीं इतनी फैसिलिट मिलती है, हमें उससे कोई इतराज नहीं, मिलनी चाहिए, लेकिन हमारे साथ इतनी भेदबाब क्यों, हमको भी तो मिलनी चाहिए, दोस्तों मेरी स्वास से आप लोग सहमत हो, तो इस वीडियो को जितना हो सके आगे बढ़ाओ इतना है झाल झाल झाल